हेलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं Deependra सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। क्लास नाइन्थ के बच्चे इस लेक्चर में पढ़ेंगे मैथ, जो आपकी Heron's Formula चल रहा था, या आप कह सकते हैं कि area of triangle in quadri quadrilateral, मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल और, और किसकी, चतुर्भुज के क्षेत्रफल के बारे में आप लोग पढ़ रहे थे। तो इसी को बात करेंगे, इसी को आगे बढ़ाएंगे। आप लोगों ने तीन लेक्चर पढ़ लिया था, आप सभी का रिस्पॉन्स भी काफ़ी अच्छा है, ठीक है। उम्मीद करते हैं बच्चों आपको बहुत इजी तरीके से समझ में आ रहा होगा। आपको हो सकता है जितना स्कूल में पढ़ाया जाए उससे थोड़ा ये वीडियो मतलब ज़्यादा दिन में ख़त्म हो, दो तीन दिन ज़्यादा एक्स्ट्रा लग सकते हैं, लेकिन एक एक टाइप को हम क्लियर करते हुए चलेंगे। इसका वादा है कि आप यहाँ पे पढ़ने के बाद आप किसी भी बुक से, फिर वो चाहे UPBOARD हो, CBSE board हो, UPBOARD का कोई भी राइटर हो, जैसे आप लोगों को स्कूल में पढ़ाया था, एक बोर्ड की कोई किताब पढ़ा दी गई, एक किसी पब्लिकेशन की, आप लोग क्या करते हैं दूसरे पब्लिकेशन की उठाते हैं, वो क्या करते हैं आप सॉल्व नहीं कर पाते, उसमें कुछ सवाल फंस जाते हैं। फिर अगर दो पढ़ लिया तीसरे पब्लिकेशन की लगाते हैं तो उसमें आप फंसने लगते हैं। लेकिन यहाँ पढ़ने के बाद आपके साथ ऐसा नहीं होगा। आप किसी भी बोर्ड की किताब पढ़ें, किसी भी बोर्ड की, किसी भी राइटर की, CBSE, UPSC, ICSE, ठीक है, आईएससी, कोई भी बोर्ड पढ़े और किसी भी पब्लिकेशन की बुक पढ़े, गारंटी के साथ हम वादा करते हैं आप सभी को कोई दिक्कत नहीं होगी यदि आप रेगुलर वीडियो देखते हैं और जितना हम आपको पढ़ा रहे हैं उसको आप कंप्लीट कर रहे हैं। तो ठीक है बच्चों, आपका समय न बर्बाद करते हुए मैं Deependra सिंह आप सभी को पढ़ाने जा रहा हूँ एरिया ऑफ ट्रायंगल, त्रिभुज का क्षेत्रफल। आप लोग पढ़ रहे थे स्केलन ट्रायंगल के बारे में, विषमबाहु त्रिभुज, स्केलन ट्रायंगल। स्केलन ट्रायंगल के लिए ही लिया गया है क्या, Heron's Formula. वैसे Heron's Formula सभी के लिए वैलिड है, कोई भी लगा सकते हैं, उसमें आ जाएगा। लेकिन आप स्केलन ट्रायंगल, अभी आप लोग बात कर रहे थे किसकी, विषमबाहु त्रिभुज की। तो बच्चों इस वीडियो में विषमबाहु त्रिभुज के दो तीन प्रश्न, मज़ेदार प्रश्न पढ़ेंगे। उसके बाद हम लोग बात करेंगे किसकी, क्वाड्री इक्विलेटरल ट्रायंगल की, मतलब समबाहु त्रिभुज की। तो देखते हैं हम लोग सबसे पहले इसकी बात करते हैं, इसमें विषमबाहु त्रिभुज। अब इसमें बात करते हैं तो देखिए जो आज का जो पहला प्रश्न है जो किस पर आधारित है, स्केलन ट्रायंगल पे। देखिए जो आज का पहला प्रश्न है वो आपको दे रहा है, कह रहा है कि The triangular side walls of a flyover have been used for advertisements. The sides of, अब इसका मतलब क्या हुआ कि जो एक वाल है, जो फ्लाईओवर की वाल है, वो किस शेप में है, ट्रायंगुलर के शेप में है। अभी हम ग्राफ बना रहे हैं तो आपको समझ में आएगा। फिर उसके बाद कह रहा है कि उसको क्या किया जाता है, उसकी जो ट्रायंगुलर शेप की जो वाल है, जो दीवार है, उसको क्या किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट के लिए यूज किया जाता है। अब इसके बाद कह रहा है कि the sides of walls are thirteen metre, fourteen metre and fifteen metre. जो वाल की जो साइड्स हैं वो कितनी है, थर्टीन मीटर, फोर्टीन मीटर और fifteen metre. The advertisements yield an earning of two thousand per month square a year. एक ईयर के लिए पर मंथ की जो दे पर मीटर स्क्वायर जो दे रहा है वो आपको कितना दे रहा है, टू थाउजेंड रुपये। A company hired one of its walls for six month. Six month के लिए एक वाल को लिया गया, दीवार को। How much rent did it pay, वो कितना क्या करेगा, रेंट उसको देना पड़ेगा। अब हिंदी मीडियम के बच्चे पढ़ेंगे कि एक फ्लाईओवर की जो दीवार है वो त्रिभुज के आकार की है, जिसको क्या किया जाता है, एडवर्टाइजमेंट के लिए प्रयोग किया जाता है। कह रहा है कि दीवार की जो भुजाएं हैं वो तेरह मीटर, चौदह मीटर और पंद्रह मीटर है। एक जो एडवर्टाइजमेंट के लिए उसको क्या किया जाता है, दो हज़ार रुपये पर ईयर पर मीटर स्क्वायर के रुपए रेट से उसको एक साल में दिए जाते हैं। कह रहा है कंपनी हायर्ड, और कह रहा है एक कंपनी इसको क्या करती है, छः मंथ के लिए इसको किराए पर लेती है, उसको कितना रेंट या कितना किराया इसके लिए देना होगा। तो देखिए पहले तो हम इसका फिगर बना रहे हैं जिससे आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखो फ्लाई ओवर का कुछ ऐसे शेप होता है इस टाइप का, ये ऐसे होता है और ये ऐसे होता है। तो इस तरफ की एक दीवार को इसने प्रयोग में ले लिया, ऐसे होता है शेप, आप सभी को पता है। ऐसे क्या होता है, इस तरफ से गाड़ी जाती है ऐसे उतरती है, उस तरफ से आएंगे ऐसे उतरेंगे, ये होता है फ्लाईओवर। इस पार्ट को उसने एडवर्टाइजमेंट के लिए लिया, एडवर्टाइजमेंट के लिए लेता है एक दीवार को, उसकी जो दोनों दीवारें हैं इनको एडवर्टाइजमेंट के लिए ले रहा है, वाल्स कह रहा है, इसको भी एडवर्टाइजमेंट के लिए ले रहा है, क्लियर, ये भी ले रहा है एडवर्टाइजमेंट, इसको भी एडवर्टाइजमेंट के लिए ले रहा है। अब आपसे कह रहा है कि जो इसकी भुजाएं वो तेरह मीटर, चौदह मीटर और पंद्रह मीटर है। The advertisements, इसकी जो भुजाओं की जो लंबाई है, जो साइड्स दे रहा है आपको भुजाएं, पहली भुजा दे रहा है थर्टीन मीटर, दूसरी जो दे रहा है वो दे रहा है फोर्टीन मीटर, और थर्ड जो दे रहा है वो दे रहा है आपको फिफ्टीन मीटर। ये हो गई लेंथ ऑफ साइड्स या भुजाओं की लंबाई।
आपसे कह रहा है कि दो हज़ार रुपये पर मंथ पर मीटर स्क्वायर के हिसाब से मिलता है। एक मीटर स्क्वायर का दो हज़ार रुपये किराया देना होता है। और वो क्या करता है, एक साल के लिए इतना मिलता है दो हज़ार रुपये, और वो लेता है छः महीने के लिए, मतलब आधा देना होगा। तो पहले तो सबसे पहले हम इसका निकालेंगे area, area of one wall, मतलब एक क्या होगी, दीवार का क्षेत्रफल। एक दीवार का क्षेत्रफल बच्चों हम लोग निकालेंगे, क्षेत्रफल लगाएंगे, क्या है, स्केलन ट्रायंगल, मतलब विषमबाहु त्रिभुज। और इसके लिए क्या लगता है आपको पता है, क्या लगता है इसके लिए, इसके लिए चाहिए Heron's Formula. और Heron's Formula बच्चों क्या होता है, S, S minus A, S minus B, S minus C, ये होता है Heron's Formula. अब आपको चाहिए था ए, यस, ए बी सी तो दे रहा है, एस चाहिए तो आप एस निकालेंगे। एस मतलब सेमी पेरीमीटर, फार्मूला होता है A plus B plus C upon two के। ए की वैल्यू बच्चों दे रहा है थर्टीन, बी की बच्चों वैल्यू वैल्यू दे रहा है फोर्टीन, सी की जो वैल्यू दे रहा है वो दे रहा है फिफ्टीन, अपॉन हो गया टू। इनको आपस में हम लोग ऐड करेंगे तो पाँच चार नौ तीन बारह की दो, हासिल लगा एक, एक एक दो एक तीन एक चार, दो से डिवाइड करेंगे आएगा इक्कीस मीटर, ट्वेंटी वन मीटर। अब इसको बच्चों हम लोग सॉल्व करेंगे तो एरिया जो आएगा आपका वो आ जाएगा अंडर रूट, आपसे क्या कह रहा है एस, एस की वैल्यू बच्चों कितनी रखेंगे इक्कीस। फिर कह रहा है एस माइनस ए, तो एस की जगह तो रख देंगे इक्कीस, माइनस ए कह रहा है तो ए की जगह थर्टीन, फिर एस माइनस बी तो एस की जगह पे रखेंगे इक्कीस, ट्वेंटी वन, और बी की जगह रख देंगे फोर्टीन, फिर एस माइनस सी, एस की जगह ट्वेंटी वन, इसकी जगह फिफ्टीन, ये हो जाएगा। इसके बाद हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो ये ए इक्वल जो आएगा वो आ जाएगा under root twenty one, twenty one को लिख सकते हैं सेवन गुणा थ्री, ट्वेंटी वन में थर्टीन जाएंगे बचेगा सेवन, ट्वेंटी वन में फोर्टीन जाएंगे तो बचेगा कितना, ट्वेंटी वन में फोर्टीन, इसमें गए तो ये बचेगा एट, ये बचेगा सेवन और ये बचेगा सिक्स। तो ए इक्वल सेवन टू टाइम्स हो गया, दो बार हो गया सात का स्क्वायर गुणा, फिर इसका गुणा करेंगे छः त्रिक अठारह, अठारह अट्ठे एक सौ चवालीस, ये हो गया। आप सभी को पता है ये है सेवन का स्क्वायर और ये जो होता है वो किसका होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर। क्लियर। तो इससे आप डिवाइड करें, जब स्क्वायर और अंडर रूट दोनों लगा होता है तो आप सभी को पता है कि स्क्वायर और अंडर रूट दोनों क्या होते हैं, हट जाते हैं। बारह सत्ते चौरासी, तो एक जो दीवार का क्षेत्रफल आया बारह सत्ते चौरासी आया, चौरासी मीटर स्क्वायर।
इतने मीटर स्क्वायर जो है वो एक दीवार का क्षेत्रफल है। एरिया ऑफ वन वॉल, एक दीवार का क्षेत्रफल। इसके बाद देखो बात करते हैं अब किसकी, अब इसकी बात करते हैं। देखो वन मीटर स्क्वायर का जो रेंट है वो टू थाउजेंड रुपये है पर ईयर, ठीक है। आपसे कह रहा है, क्या कह रहा था आपसे क्वेश्चन में, आपसे क्वेश्चन में कह रहा है कि अर्निंग एडवर्टाइजमेंट यील्ड अर्निंग, ये हम लिख लेंगे ऐसे, rent of one metre square equal दे रहा है टू थाउजेंड रुपीज अर्ली, वार्षिक है, मतलब एक मीटर स्क्वायर का जो किराया है वो कितना है, वो एक मीटर स्क्वायर रुपए का किराया लिखेंगे, एक मीटर स्क्वायर क्षेत्रफल का किराया बराबर आ रहा है दो हज़ार रुपये और कितना प्रति वर्ष। उसने पूरे वर्ष नहीं लिया, उसने लिया छः महीने के लिए, सिक्स मंथ, तो रेंट ऑफ सिक्स मंथ, तो रेंट ऑफ वन मीटर, ये समझते चलना, ये एक ही हिंदी इंग्लिश मीडियम वाले ये लाइन नोट करेंगे, हिंदी मीडियम वाले ये लाइन लाइन नोट करेंगे। ऐसे फिर rent of one metre, one metre square equal प्रतिवर्ष दे रहा था, मतलब बारह महीने का था दो हज़ार रुपये, आपको चाहिए सिक्स मंथ का, तो सिक्स मंथ्स का मतलब इसका आधा, तो इसका आधा करेंगे तो कितना आएगा, एक हज़ार रुपये। क्लियर, ये हो गया वन थाउजेंड रुपीज। हिंदी में लिखेंगे कि एक मीटर स्क्वायर का किराया जो है वो बारह महीने का था दो हज़ार, तो छः महीने का कितना हो जाएगा, छः माह का वो हो जाएगा, इसमें भाग देंगे दो का आधा कर देंगे ना, बारह का आधा हुआ छः, प्रतिवर्ष का मतलब बारह महीने, तो इसका आधा करेंगे एक हज़ार रुपये, ये हो गया। अब आपको तो दे रहा था कितने, एक मीटर स्क्वायर तो है नहीं क्षेत्रफल, क्षेत्रफल कितना है एट्टी फोर मीटर स्क्वायर, तो क्षेत्रफल है आपका कितना एट्टी फोर मीटर स्क्वायर, और एट्टी फोर मीटर स्क्वायर का जब आप लोग निकालेंगे, क्लियर, एट्टी फोर मीटर स्क्वायर का, तो rent of eighty four metre square या चौरासी मीटर स्क्वायर का किराया, इसका किराया हम लोग निकालेंगे। तो बच्चों इतने रुपए था कितने का, इतने एक वन थाउजेंड रुपीज़ या एक हज़ार रुपये था एक का, तो चौरासी कितना होगा, चौरासी के इसमें गुणा कर देंगे, मतलब eighty four multiply with one thousand, तो आ जाएगा चौरासी हज़ार रुपये। इसका कितना किराया आ जाएगा, चौरासी हज़ार रुपये जो होगा वो इसका किराया आ जाएगा एक दीवार का, और यही आपका आंसर है जो आपको पूछ रहा था। तो सबसे पहले इसका एक मीटर स्क्वायर का किराया दे रहा था, पूरे का पूछ रहा था, तो पूरा क्या होगा, इसका क्षेत्रफल, तो इसका एरिया निकाल लेंगे। तो एरिया निकाल लिया तो एरिया आया 84। एक मीटर स्क्वायर का इतने था, वो भी क्या था, प्रतिवर्ष का था, मतलब बारह महीने का। हमें चाहिए छः महीने का, सिक्स मंथ का, तो सिक्स मंथ का निकालने के लिए इसका आधा करेंगे। एक मीटर स्क्वायर का कितना था किराया, वन थाउजेंड रुपीज़, तो एट्टी फोर मीटर का क्या होगा, तो इसमें एट्टी फोर का मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ जाएगा आंसर। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, नोट कर लीजिए। आज का प्रश्न नंबर दो, देखिए बच्चों है क्या, इसी पर आधारित सेम प्रश्न अगला है। इतनी मेहनत से आप लोगों को पढ़ा रहे हैं, कोई चार्ज नहीं है। कम से कम आप लोग अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक तो कर ही सकते हो, कमेंट्स में तो आप लोग बता ही सकते हो कि आप लोगों को वीडियो कैसा लग रहा है, इतना तो कर ही दिया करो। देखो समझते हैं, कह रहा है the triangle sides walls of flyover has been used for advertisement, advertisement के लिए यूज किया जाता है। कह रहा है आपसे the sides of the walls are 122 metre, 22 metre and 120 metre. तो उसकी भुजाएं हैं, जो साइड्स की लंबाई है वो लेंथ है 122 मीटर, 22 भी हिंदी मीडियम में भी पढ़ देंगे, हिंदी में भी पढ़ देंगे। कह रहा है the advertisement yield of an earning of 5000 rupees per metre square per year, a company hire both walls. अभी एक ले रहा था, आपकी क्या कह रहा था, बोथ वॉल्स, अब की दोनों वॉल्स ले रहा है, ठीक है। इसके पहले वाले में क्या था, वन था, अब की बोथ कह रहा है। वॉल्स फॉर थ्री मंथ्स, कह रहा है how much rent did it pay, इसको कितना किराया देना होगा। अब हिंदी मीडियम में बच्चे पढ़ेंगे। कह रहा है कि एक त्रिभुजाकार ओवरब्रिज की एक दीवार है या फ्लाईओवर की एक दीवार है, जिसको एडवर्टाइजमेंट के लिए या प्रचार के लिए प्रयोग किया जाता है, प्रचार के लिए प्रयोग किया जाता है। कह रहा है जिसकी भुजाएं 22 मीटर, 122 मीटर, 22 मीटर और 120 मीटर लंबी है। कह रहा है द एडवर्टाइजमेंट इट, इसके बाद कह रहा है आपसे कि जो प्रचार का एक मीटर स्क्वायर का जो किराया है वो पाँच हज़ार रुपये प्रतिवर्ष है। तीन महीने के लिए कंपनी ने प्रचार के लिए किया, उसे कितना किराया पे करना होगा या अदा करना होगा, यह आपको इसमें बताना है। क्लियर? तो अब देखेंगे सेम वैसे ही बनेगा जैसे फ्लाईओवर था, बिल्कुल सेम वैसे ही।
सेम वैसे ही प्रोसेस है, बस उसमें क्या कह रहा था, उसमें सिक्स मंथ के लिए ले रहा, ले रहा था, इसमें थ्री मंथ के लिए ले रहा है। उसमें आपसे कह रहा था फाइव, उसमें आपसे कह रहा था वन वाल लेना था, एक दीवार, इसमें क्या लेना है, दोनों लेना है। तो बस जो आंसर लास्ट में आएगा उसमें दो का छः मल्टीप्लाई कर दो तो दोनों दीवारों का हो जाएगा। ठीक है, अब देखेंगे ये आपसे कह रहा है कि जो इसकी भुजाएं हैं, साइड्स हैं, वो 122, 22 और 120 हैं। ए जो दे रहा है 122 मीटर, बी जो दे रहा है वो दे रहा है 22 मीटर, और जो सी दे रहा है वो दे रहा है 120 मीटर। ये इसकी लेंथ है। आपको चाहिए एरिया, और एरिया के लिए क्या आवश्यक होता है, पेरीमीटर। तो निकालेंगे perimeter, semi perimeter. S S equal होता है या अर्ध परिमाप जिसको बोलते हैं। एस बराबर होता है A plus B plus C बटे दो। ए की बात करें, ए दे रहा है 122, बी दे रहा है 22, सी दे रहा है 120 बटे दो। आपस में ऐड करेंगे 100 100 200, 20 20 40, 20 60, 4 64, तो हो जाएगा दो सौ चौंसठ बटे दो। फिर से ऐड कर लो, जीरो में दो जोड़ेंगे दो, दो में दो जोड़ेंगे चार, फिर दो दो चार दो छः, एक एक दो, ये दो, दो से भाग देंगे। दो से जब भाग देंगे तो जो सेमी पेरीमीटर आएगा, दो का दो में एक बार भाग जाएगा, दो का छः में तीन बार जाएगा, दो तीन छः, दो का चार में देंगे, दो दूनी चार, इतने मीटर आ गया इसका सेमी पेरीमीटर। अब बात करेगा एरिया की, तो एरिया निकालेंगे या क्षेत्रफल, एरिया ऑफ वन वॉल, एक दीवार का क्षेत्रफल ए इक्वल, एक दीवार का जब बच्चों हम लोग क्षेत्रफल निकालेंगे तो फार्मूला क्या होगा, under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ये होगा। A equal under root S की वैल्यू रखेंगे वन थर्टी टू, ये आ रहा है, फिर एस की रखेंगे वन थर्टी टू, ए की वैल्यू दे रहा है कितनी वन ट्वेंटी टू, फिर एस की वैल्यू रखेंगे वन थर्टी टू, बी की वैल्यू रखेंगे आपको दे रहा है ट्वेंटी टू, एस की वैल्यू रखेंगे कितनी दे रहा है वन थर्टी टू, और सी की रखेंगे वन ट्वेंटी।
क्लियर बच्चों? अब देखो इसकी बात करते हैं, ए इक्वल अंडर रूट, इसमें अब वैल्यू रखेंगे तो पहले तो इनको आप लोग सॉल्व कीजिए सब्ट्रैक्ट करके। एक सौ बत्तीस जब इसको इसमें घटाएंगे तो कितना बचेगा, दस। दो में दो गए जीरो, तीन में दो गए एक, एक में एक गए जीरो इंटू इसमें इसको घटाएंगे जब बाईस को तो आएगा एक सौ दस, दो में दो गए जीरो, तीन में दो गए एक और ये एक, इसमें इसको घटाएंगे तो कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका बाईस। क्लियर? दो में बारह आ जाएगा, बीस है ना तो बारह आएगा। इसके बाद एक सौ बत्तीस, एक सौ बत्तीस को हम लोग लिख सकते हैं ग्यारह गुणा तेरह, बारह सॉरी, देखो ग्यारह दूनी बाईस की दो, ग्यारह एकम ग्यारह और दो तेरह, दस ये बना रहने दो। इस सौ को लिख सकते हैं दस गुणा ग्यारह और इसको बना रहने दो बारह। क्लियर बच्चों? तो फैक्टर करेंगे, अब ए इक्वल जब निकालेंगे तो आएगा under root eleven two times दो बार ग्यारह का स्क्वायर हो जाएगा, टेन टू टाइम्स टेन का square, twelve two times twelve का स्क्वायर, मतलब ग्यारह दो बार तो ग्यारह का स्क्वायर, दस दो बार दस का स्क्वायर, बारह दो बार बारह का स्क्वायर इक्वल। सभी के स्क्वायर और अंडर रूट हटा देंगे तो ग्यारह गुणा दस गुणा बारह, बारह का ग्यारह का बारह में गुणा करेंगे एक सौ बत्तीस और दस में गुणा कर देंगे तो हो जाएगा तेरह सौ दस, तेरह सौ बीस सॉरी, इतने मीटर स्क्वायर या वर्ग मीटर। ये आ गया आपका एरिया। पर मीटर स्क्वायर का रेंट देखेंगे क्या दे रहा है, रेंट ऑफ पर या वन मीटर स्क्वायर इक्वल दे रहा है five thousand per year. Clear? एक वर्ष का इतना दे रहा है आपको। इसका मतलब हो गया क्या, एक मीटर स्क्वायर का किराया बराबर हो गया कितना, पाँच हजार रुपये प्रति वर्ष। आप किसका एक मीटर स्क्वायर का इतने रुपए दे रहा है, आपको चाहिए कितने मीटर स्क्वायर आपको चाहिए प्रतिवर्ष, आपसे कह रहा है तीन महीने का चाहिए, बारह महीने का दे रहा है, बारह मंथ का। प्रतिवर्ष का मतलब क्या हो गया, या अर्ली का क्या हो गया, एनुअल का, या आपसे कहते हैं पर ईयर का बारह मंथ, एक एक वर्ष में कितने, बारह मंथ। आपसे पूछ किसका रहा है, तीन महीने का, तो बारह में कितने का भाग देने, तीन हो जाए चार का, तो इधर आपको कितने का भाग देना पड़ेगा, चार का। तो लिखेंगे यही सेम पूरा नोट कर लेना, इधर ये पूरा नोट करेंगे और इसमें लिखेंगे क्या, फाइव थाउजेंड डिवाइडेड बाई चार इतने रुपए प्रति इतने रुपए, कितने का है? तीन रुपए, तीन मंथ का। चार से इसको डिवाइड करेंगे, चार एकम चार बचे एक, इसको दिया दस, चार दूनी आठ बचे दो, इसको चार पंचे बीस, तो ये आ जाएगा इतने रुपए। ये तीन महीने का आ गया। एक मीटर स्क्वायर का इतना है रेंट। आपको कितने मीटर स्क्वायर का चाहिए? आपको चाहिए कितने मीटर स्क्वायर का? तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर का। तो निकालेंगे इसको, ये हम रब किए दे रहे हैं। Rent of thirteen twenty metre square, या लिखेंगे तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर का किराया, हिंदी मीडियम के बच्चे, तेरह सौ बीस मीटर स्क्वायर का किराया। इसको निकालेंगे। इसको जब निकालेंगे तो क्या है, एक का था बारह सौ पचास, बारह सौ पचास था कितने का, एक मीटर स्क्वायर का, ट्वेल्व फिफ्टी। आपको चाहिए कितने का, तेरह बीस का, इतने का, इतने रुपए होगा। ये किसका है, एक दीवार का। तो इसको आपस में गुणा करेंगे, जीरो दो बार हो गए, दो हो गए, एक सौ पच्चीस का दो में करेंगे तो आएगा दो सौ पचास, दो सौ पचास की जीरो हासिल लगा पच्चीस, कैरी कितने आ गए ट्वेंटी फाइव। एक सौ पच्चीस का तीन में गुणा करेंगे तो एक सौ पच्चीस का जब तीन में करेंगे तो आएगा तीन सौ पचहत्तर, तीन सौ पचहत्तर आया और हासिल थे कितने पच्चीस, ट्वेंटी फाइव एड करेंगे तो कितना आएगा सात दो नौ एक दस, ये हो जाएगा तीन, कितना हो जाएगा सॉरी चार, चार सौ हो गया। चार सौ की यहाँ पे रखेंगे जीरो, हासिल लगेंगे कितने चालीस, चालीस आया कैरी। एक सौ पच्चीस का एक पे गुणा करेंगे एक सौ पच्चीस आएगा और चालीस हासिल हो गए तो हो गया एक सौ पैंसठ, वन सिक्सटी फाइव। इतने रुपए हो गया कितने का, एक वाल का, रेंट ऑफ वन वाल। तो निकालेंगे रेंट ऑफ बोथ वाल्स, दोनों का किराया, दोनों दीवालों का किराया, दोनों दीवारों का किराया, दोनों दीवालों का किराया निकालेंगे तो एक का आ रहा था एक दो तीन चार, इसमें गुणा कर देंगे दो का। कितने जीरो आपको दे रहा है, चार जीरो दे रहा है, तो चार तो पहले ये जीरो जो दिए गए उनको रख दिया। दो पंचे दस की जीरो, दो छंका बारह एक तेरह, दो एकम दो एक तीन, इतना आ जाएगा आपका आंसर जो इसका है तैंतीस, इसके बाद पाँच जीरो, तो तैंतीस के बाद पाँच जीरो। यही इस प्रश्न का आंसर है। सेम पीछे वाले प्रश्न की तरीके, बस कैलकुलेशन थोड़ा ज़्यादा है। उसमें पूछ रहा था वन ऑफ टू वॉल्स, दोनों दीवालों में से एक का एरिया तो एक था, इसमें दोनों का पूछ लिया है तो दो का गुणा कर देंगे। क्लियर? तो नोट कीजिए बच्चों। तो देखिए बच्चों, अगला जो प्रश्न है काफ़ी बेहतरीन प्रश्न है, समझेंगे इसको, बहुत आराम से बता रहे हैं, डिटेल में बता रहे हैं, जिससे आपको समझ में एक एक चीज़ आ जाए। देखो अब आपसे कह रहा है बच्चों, आपसे कह रहा है कि एक जो एक पार्क है वो त्रिभुज के आकार का है, मतलब ट्रिंगुअल, ट्रिंगुलर, ट्रिंगुलर जो दे रहा है वो उस शेप में दे रहा है, त्रिभुज के आकार का। ठीक, ये मान लिया ए, ये मान लिया बी, ये सी। इसमें बीच में प्लांट लगाना है, मतलब बाग लगाना है, पेड़ों को लगाना है। तो पेड़ कहाँ लगेंगे? इस भीतरी भाग में, इसमें पूरे में, पूरे में लगेंगे। और ये पूरा क्या है? क्षेत्रफल एरिया। एरिया में क्या लगेगा? प्लांट पूरे में, ठीक है, या घास कुछ भी मान लो। और इस पे क्या लगाना है? इस पे फेंस करना है। फेंस मतलब होता है उसको घेरना, या हिंदी में बोलते हैं बाड़ लगाना। बाड़ लगाना मतलब डंडे लगा के उसको चारों तरफ से घेरना। तो वो कहाँ पे लगाएंगे? वो इस पे लगाएंगे, इस पे, इसमें, इसी में तो लगाएंगे, मतलब इस दीवार में जो ये एरिया है ऐसे। लेकिन आपको एक चीज़ और दे रहा है, कह रहा है बीच में यहाँ पे एक तीन मीटर का गेट है, इस प्रकार ऐसे एक दे रहा है तीन मीटर का गेट। तो ये पूरा क्या होता है? इसका पेरीमीटर या परिमाप। लेकिन ये तीन मीटर गेट है तो इतने में नहीं लगाया जाएगा, क्योंकि ये तो पहले से गिरा हुआ है। तो इसको क्या करेंगे? इसको हटा देंगे। इसमें दीवार करना, बाड़ लगाना क्या समझ लो, उसको चार दीवारी करना समझ लीजिए, या डंडे, मतलब ये समझ लो घेरना किसी भी प्रकार से। अब इसका कह रहा है कि इसमें जो प्लांट लगाए जाते हैं उसका एरिया ज्ञात कीजिए, इतने में लगाया तो एरिया क्या होगा, कहाँ कितने में लगाया जाएगा, तो वो आपको पता है कैसे लगाएंगे। और इसका जो दे रहा है आपको, वो आपको दे रहा है क्या कि इस पे जो फेंस किया जाता है या बाड़ लगाई जाती है, जो घेरा जाता है, उसका खर्च बताइए। जबकि पर मीटर का जो रेंट आ रहा है वो आ रहा है ट्वेंटी, ट्वेंटी रुपीज पर मीटर। अब देखो लगभग चालू करते हैं इसकी। अगला प्रश्न है जो आज का शायद चार नंबर होगा या तीन नंबर होगा, तीन या चार अपना देख लेना। इसके बाद आपसे कह, इसमें कह रहा है triangular park A B C has sides one twenty metre, eighty metre and fifty metre. Clear. फिर इसके बाद कह रहा है a gardener धनिया, धनिया उसका नाम है, कह रहा है has to put a fence all around it, इस पर फेंस कराना चालू करता है। कह रहा था it and also plant grass inside, और इसके अंदर पूरे में ग्रास लगवाना चाहता है, घास लगवाना चाहता है। तो घास कहाँ लगाएगा? पूरी एरिया में। How much area does the needs to plant, इस पर घास लगाने के लिए कितना एरिया चाहिए, तो एरिया इसका क्या होगा, जो ट्रायंगल शेप का या त्रिभुज का जो एरिया होगा। कह रहा है find the cost of offering fencing it with barbed wire, wire से इसको घेरा जाता है, उसका खर्च बताना है। कह रहा है at the rate of twenty rupees per metre, leaving a space तीन metre wide for a gate on one side, एक साइड पे कितना किया जाता है, तीन मीटर का गेट छोड़ दिया जाता है और बाकी में इसमें तार लगाया जाता है, वायर लगा दिया जाता है। हिंदी मीडियम के बच्चे क्या पढ़ेंगे, कह रहा है एक त्रिभुजाकार पार्क ए बी सी है जिसकी भुजाएं 120 मीटर, 80 मीटर और 50 मीटर है। धनिया क्या करता है, इसके चारों तरफ बाड़ लगाना चाहता है या इसको घिराना चाहता है, और इसमें क्या करना चाहता है, इसमें घास लगाना चाहता है। कह रहा है कि घास लगाने वाले क्षेत्रफल का मान ज्ञात कीजिए, और कह रहा है कि इसमें जो वायर लगाया जाता है उसका खर्च बताइए। यदि इसकी एक भुजा पर या एक साइड पर 30 मीटर का क्या किया जाता है, 30 मीटर का आपको सॉरी 3 मीटर का गेट छोड़ा जाता है, क्या दरवाज़ा छोड़ा जाता है। तो सवाल को पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए। तो देखिए आपसे कह रहा है जो साइड दे रहा है वो दे रहा है आपको 120, 80 और 50। ए इक्वल हो गया 120, 120 मीटर, बी इक्वल हो गया 80 मीटर मतलब 80 मीटर, और सी दे रहा है 50 मीटर अर्थात 50 मीटर। आपसे कह रहा है क्या चाहिए, एरिया के लिए चाहिए सेमी पेरीमीटर। तो इस बार हम लोग क्या करेंगे, पेरीमीटर निकाल लेंगे, क्योंकि ये क्या है, पेरीमीटर। तो वायर की जो कॉस्ट निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, पेरीमीटर निकालना पड़ेगा। पेरीमीटर निकाल लें, पेरीमीटर का क्या करेंगे, हाफ कर देंगे तो आ जाएगा परिमाप का आधा कर देंगे तो सेमी पीटर पेरीमीटर मतलब अर्ध परिमाप आ जाएगा। तो परिमाप क्या होगी, परि मतलब बताया था बाहर, और माप माने लंबाई, ये बाहर की जो लंबाई होती है उसी को परिमाप कहते हैं। तो सबसे पहले निकालेंगे परिमाप। परिमाप मतलब पेरीमीटर।
पी इक्वल होता है A plus B plus C, ये होता है परिमाप। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो पी इक्वल बच्चों आएगा, ए की वैल्यू है 120, बी की है 80, सी की है 50। ऐड करेंगे तो आ जाएगा जीरो जीरो जीरो, आठ पाँच तेरह, चौदह पंद्रह की पाँच हासिल लगा एक, एक इसको देंगे दो, दो सौ पचास मीटर आ गया आपका पेरीमीटर। अब निकालेंगे क्या, अर्ध परिमाप या सेमी पेरीमीटर। अर्ध परिमाप जिसको बोलते हैं semi perimeter, semi perimeter denote किससे करते हैं, एस से। एस क्या होता है, पी बाई टू, तभी एस बराबर फार्मूला पड़ा था A plus B plus C by two, क्योंकि पी की जगह क्या लिख देंगे, A plus B plus C. अब देखो बात करते हैं पी की वैल्यू बच्चों कितनी दे रहा है, 250। इसका हम ये टू टू से डिवाइड करेंगे तो 250 का आधा क्या होता है, 125। सॉल्व करके देखना इतने मीटर आ जाएगा। अब निकालेंगे घास लगाने वाले एरिया या त्रिभुज का एरिया। कह रहा था एरिया नीड टू प्लांट, निकालेंगे area need to plant. Plant मतलब घास लगाना या पेड़ लगाना। हिंदी में लिखेंगे घास लगाने के लिए आवश्यक क्षेत्रफल, इसको निकालेंगे। क्या होगा बच्चों, ये ये आपको पता है एरिया का फार्मूला होता है under root S, S minus A, S minus B, S minus C होता है। तो ए इक्वल बच्चों आएगा अंडर रूट एस की वैल्यू रखेंगे 125, फिर एस की रखेंगे 125 माइनस ए और ए की वैल्यू रखेंगे 120, फिर इसकी जगह रखेंगे एस की जगह पे वही 125 माइनस बी दे रहा है, बी की वैल्यू हो जाएगी 80, फिर एस की जगह रखेंगे 125 माइनस सी, सी की जगह रखेंगे 50। ये हो गया। इसको सॉल्व करेंगे अंडर रूट इसका, ये इसको लिख सकते हैं जो ये दे रहा है, बना रहे हैं तो भी 125, इसमें सॉल्व करेंगे 5, इसको इसमें सॉल्व करेंगे तो आएगा कितना 45, इसको इसमें सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा 75, ये आ जाएगा।
ट्वेंटी फाइव को लिख सकते हैं फाइव की पावर थ्री और ये एक फाइव दे रहा है। इसको लिख सकते हैं क्या, फोर्टी फाइव को फिफ्टीन इंटू थ्री, इसको लिख सकते हैं या ऐसे कर दो, इसको लिख दीजिए फोर्टी फाइव को फाइव इंटू नाइन, और सेवेंटी फाइव को लिख देंगे आप लोग क्या, फाइव का स्क्वायर इंटू थ्री, ये हो जाएगा। इसको देखो अब हम लोग सॉल्व करेंगे तो देखेंगे क्या, ये दो एक तीन एक चार और चार में तीन जोड़ेंगे तो आएगा सात, या ऐसे कर लो दो एक तीन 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 छः तो फाइव की पावर सिक्स। नाइन को लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर, दो और एक तीन तीन छः निकल गया, ये बचा एक और ये बचा तीन, तो पाँच का तीन में गुणा करेंगे पंद्रह या पाँच गुणा तीन बना रहे हैं। इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे तो दो का इसमें भाग देंगे, छः में बचेगा तीन, तो पाँच की पावर तीन। कैसे आता है पीछे हम बता चुके हैं। इसमें दो का भाग देंगे बचेगा एक, इनमें पावर एक एक है तो इनमें अंडा रूट लगा रहेगा और पाँच तीन हो जाएगा पंद्रह। तो पचम पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस और एक सौ पच्चीस में जब तीन का गुणा करेंगे तो आएगा तीन सौ पचहत्तर अंडा रूट पंद्रह इतने मीटर स्क्वायर, और यह आ जाएगा इसका क्या एरिया। एरिया आपका आ रहा है तीन सौ पचहत्तर रूट पंद्रह स्क्वायर। अब आपसे कह रहा है कि जो वायर इसकी तरफ फिनिशिंग की जाती है, फेंस किया जाता है, उसका जो निकालेंगे वो पार्ट निकालेंगे, तो कहेगा length of the wire needed for fencing, length of the wire, length of the wire for fencing of wall, for fencing, needed for fencing या फॉर फेंसिंग, फेंसिंग के लिए, या ऐसे लिख लो यहाँ पे नीडेड, हिंदी में लिखेंगे ये क्या, बाड़ या इसको बंद करने के लिए, बाड़ लगाने के लिए आवश्यक तार की लंबाई।
देखिए क्या होगी, पूरे में लगाया गया, पूरा क्या था, पेरीमीटर परिमाप। पूरा अगर लेते तो परिमाप था, लेकिन पूरे में नहीं लगाना है, तीन मीटर छोड़ना है गेट के लिए जगह, दरवाजे के लिए तो तीन मीटर छोड़ दिया गया। अब पी की वैल्यू रखेंगे आप लोग, हम्म, पी की वैल्यू रखेंगे, पी की वैल्यू आई थी कितनी आई थी, टू फिफ्टी, और इसमें थ्री सब्ट्रैक्ट करेंगे, तीन घटाएंगे तो आएगा टू फोर्टी सेवन इतने मीटर। कॉस्ट इसका पूछ रहा है तो कॉस्ट ऑफ वन मीटर दे रहा है आपको कितना, कॉस्ट ऑफ वन मीटर है बीस रुपये पर मीटर, तो cost of wire of one metre, one metre का है बीस रुपये, ट्वेंटी रुपीज। आपको कितने मीटर चाहिए, टू फोर्टी सेवन, तो लिखेंगे cost of wire of wire of two forty seven metre, तो हो जाएगा two forty seven into twenty. Solve करेंगे ट्वेंटी फोर टू जा फोर्टी एट जीरो, तो आ जाएगा चार सौ अस्सी रुपये। इसका मतलब हिंदी में लिखेंगे एक मीटर लंबे तार का मूल्य या कीमत। फिर इसमें लिखेंगे दो सौ सैंतालीस मीटर लंबे तार की कीमत। फिर इसका ये आंसर आ जाएगा। और इस प्रकार ये सवाल हो गया। बहुत अच्छे अच्छे प्रश्न हमने आप लोगों से कहा है कि एक बार हमारे साथ एक चैप्टर पढ़िए, उसके बाद कोई भी बुक उठाइए, उससे आप प्रैक्टिस उसको लगाइए। अगर वो आपको सरल ना लगे, बिल्कुल इजी ना लगे, तब आप कहिएगा। ठीक है, एक चैप्टर तो कम से कम पढ़ें अच्छे से। नोट कीजिए। देखिए फोर नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही मज़ेदार है। स्केलन ट्रायंगल का ये अंतिम प्रश्न होगा। ठीक है, इसके बाद आपके चलेंगे क्या, क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल, मतलब विषमबाहु का ये अंतिम प्रश्न है। फिर समबाहु त्रिभुज चलेगा और समद्विबाहु चलेगा, मतलब आइसोस्केल ट्रायंगल। तो बात करते हैं इसकी, कह रहा है बहुत ही मज़ेदार प्रश्न है, बहुत ही सिंपल है, ध्यान से देख समझना। कह रहा है find the percentage increase in the area of a triangle if its each side is double. इसकी प्रत्येक भुजा को कह रहा है यदि हम डबल कर दें, इसकी प्रत्येक भुजा को डबल कर दें तो कह रहा है इसके एरिया में परसेंटेज इंक्रीज, समझना हिंदी में, कह रहा है कि एक त्रिभुज के क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि ज्ञात कीजिए यदि इसकी प्रत्येक भुजा को दो गुना कर दिया जाए। बहुत ही अच्छा प्रश्न और बहुत ही सिंपल है समझना। हमने क्या किया, let sides of triangle Equal A comma B comma C. Hindi में लिखेंगे माना त्रिभुज की भुजाएं। भुजाएं हो गई ए बी और सी। इसके बाद बात करते हैं क्या भुजाएं आपकी इसकी हो गई। इसके बाद निकालेंगे पेरीमीटर या परिमाप। सेमी पेरीमीटर निकालो, आपको एरिया के लिए चाहिए सेमी पेरीमीटर। एस मतलब अर्ध परिमाप। एस इक्वल होता है A plus B plus C बटे दो, ये होता है। निकालेंगे इसको तो ए इक्वल ये इतना बना रहेगा, ये आ गया एस की वैल्यू। क्लियर। इससे निकालेंगे क्या एरिया। एरिया मतलब क्षेत्रफल, क्योंकि क्षेत्रफल में परसेंटेज इंक्रीज पूछ रहा है या प्रतिशत वृद्धि, तो लगाएंगे under root S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। यहाँ पर आके आप रुक जाए, ये आ गया ए की वैल्यू, ए इक्वल। क्लियर। अब बात करते हैं, कह रहा है if sides are क्या कर दी जाए, ट्वाइस कर दी जाए, डबल कर दी जाए, दोगुनी कर दी जाए। यदि भुजा, यदि भुजाएं क्या हों, भुजाएं जो हों वो हों कितनी, two A two B two C, समझ गए, दोगुनी कर दी गई। तब परसेंटेज वृद्धि पूछ रहा है, तो पहले तुम्हें क्या चाहिए परसेंटेज वृद्धि के लिए, एरिया में पूछ रहा है तो एरिया पहले और बाद में हमें निकालना पड़ेगा। तो पहले का निकालते हैं हम लोग, निकाल लिया ये, अब बाद में निकालेंगे। अब पहले क्या चाहिए, सेमी पेरीमीटर निकालेंगे। सेमी पेरीमीटर मतलब अर्ध परिमाप, अर्ध परिमाप निकालेंगे। अब एस डैश ले लो, एस डैश बच्चों क्या होगा, सभी इनका sum two B plus two C upon क्या होता है टू, यही तो होता है A plus B plus C. A की जगह आपकी दे रहा है टू ए, बी की जगह दे रहा है टू बी, सी की जगह दे रहा है टू सी, रख दिया। दो ऊपर से कॉमन मिल रहा है तो दो कॉमन लेंगे, बचेगा A plus B plus C और अपॉन में आएगा टू। ये पूरा A plus B plus C, A plus B plus C upon two, A plus B plus C upon two, ये बराबर था यस के। तो इतने पूरे की जगह हम लोग क्या करेंगे, यस लिख देंगे, ये हो गया टू यस। अब निकालेंगे एरिया, then एरिया, या निकालेंगे तब क्षेत्रफल, क्षेत्रफल ले लीजिए ए डैश, एरिया इक्वल क्या होता है S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी। लेकिन इस बार एस की जगह पे क्या है एस डैश, ए की जगह पे क्या है टू ए, बी की जगह पे क्या है टू बी, सी की जगह पे क्या है टू सी, यह दे रहा है। क्लियर बच्चों? एस डैश की वैल्यू दे रहा है टू एस, तो एस डैश की वैल्यू रखेंगे हम टू एस, तो ए डैश इक्वल जो आएगा अंडर रूट एस डैश की जगह टू एस, फिर इस एस डैश की जगह two S minus two A, फिर इस एस डैश की जगह two S minus two B, और ये लास्ट में हो जाएगा two S minus two C. S dash की जगह क्या लिख दिया टू एस। अब देखिए इसको सॉल्व करेंगे। इसको जब बच्चों हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये दे रहा था टू एस, इन दोनों में टू कॉमन मिल गया, बचेगा एस माइनस ए, इन दोनों में टू कॉमन मिल जाएगा, बचेगा एस माइनस बी। टू इससे हट गया एस बचा, इससे टू हट गया बी बचा। ऐसे इससे टू कॉमन लेंगे तो इससे टू जब हट जाएगा तो एस बचेगा, इससे टू हट गया सी बचा। ए डैश इक्वल दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह, ये सोलह आ जाएगा और सोलह का मतलब चार का स्क्वायर, और बाकी यही लिख देंगे। क्या दे रहा है एस, ये जब दो हट गया तो बचेगा एस माइनस ए, ये भी दो हट गया बचेगा एस माइनस बी, और ये बचेगा एस माइनस सी। स्क्वायर और अंडर रूट जब दोनों रखे हों तो क्या होते हैं, स्क्वायर भी हट जाता है और अंडर रूट भी हट जाता है। तो इसका हमने स्क्वायर हटा दिया और अंडर हटा दिया तो बचा फोर, और ये बचेगा अंदर वाला S, S minus A, S minus B और एस माइनस सी, यह बचेगा। इसको बच्चों जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो हम लोग देखेंगे कि four into S, S minus A, S minus B, S minus C, S, S minus A, S minus B, S minus C, ये पूरा बराबर ए के था, ये पूरा बराबर ए के है, तो इसकी जगह क्या लिख देंगे ए। अब आपसे कह रहा है कि percentage increase, percentage increase in area, Hindi में लिखेंगे क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि, क्षेत्रफल में प्रतिशत वृद्धि निकालेंगे। तो प्रतिशत वृद्धि का फार्मूला क्या होता है, वृद्धि पूछ रहा है ना, तो अंतिम क्षेत्रफल माइनस प्रारंभिक क्षेत्रफल अपॉन में प्रारंभिक क्षेत्रफल, ठीक है। Final area minus initial area upon initial area into hundred, Hindi और इंग्लिश दोनों में हो गया। ए डैश की वैल्यू दे रहा है फोर ए, ए की जगह पे ए रखेंगे, इसकी जगह ए रखेंगे इंटू हंड्रेड। चार में एक गया बचेगा तीन ए या three A upon A into hundred. A से ए कैंसिल, तीन का हंड्रेड मल्टीप्लाई करेंगे आएगा थ्री सौ, तीन थ्री हंड्रेड, तीन सौ प्रतिशत आ गए इसमें प्रतिशत वृद्धि एरिया में। यदि किसी भी त्रिभुज की या ट्रायंगल की सभी साइड को डबल कर दें या प्रत्येक भुजा को दोगुना कर दें तो उसके एरिया में जो परसेंटेज वृद्धि होगी या प्रतिशत वृद्धि होगी वो क्या होगी, थ्री हंड्रेड परसेंट या तीन सौ प्रतिशत की होगी। ये आपका फाइनल आंसर हो गया, नोट कीजिए। देखिए आज का प्रश्न नंबर पाँच, ये भी अच्छा प्रश्न है। कह रहा है the perimeter of a triangle is fifty semi centimetre. Perimeter जो दे रहा है वो फिफ्टी सेमी है। One side of triangle is four semi longer than the smallest side and the third side is six centimetre less than twice of smaller side, smallest side. Find the area of triangle. Hindi medium के बच्चे पढ़ेंगे। कह रहा है कि एक त्रिभुज का परिमाप पचास सेंटीमीटर है, एक भुजा सबसे छोटी भुजा की चार सेंटीमीटर लंबी है और तीसरी भुजा सबसे छोटी भुजा के दोगुने से छः सेंटीमीटर कम है। कह रहा है कि एरिया ज्ञात करना है त्रिभुज का। देखो करते हैं इसको सॉल्व। अच्छा प्रश्न है और बहुत ही इजी है, बस समझना है कह क्या रहा है। जैसे जैसे कहता जाए वैसे वैसे करते जाइए। पहले तो आपको पेरीमीटर दे रहा है, आपको कितना मीटर या हिंदी मीडियम वाले बच्चे कहेंगे परिमाप, ये आपको दे रहा है फिफ्टी सेंटीमीटर, कोई बात नहीं। इसके बाद आपसे कह रहा है कि स्मॉलर साइड की जो एक साइड है वो क्या है, वो सिक्स फोर सेंटीमीटर लॉन्गर अधिक है, और जो थर्ड साइड है वो स्मॉलर साइड के ट्वाइस से कितनी है, छः सेंटीमीटर कम है। तो मतलब आपको स्मॉलर साइड पता चल जाए, इस छोटी भुजा पता चल जाए, उसका दोगुना जो करना हो उसी से कर लें, उससे आ जाएगा। तो हम लेंगे लेट स्मॉलर साइड, लिखेंगे माना छोटी भुजा या सबसे छोटी भुजा एक्स मान लिया, एक्स सेंटीमीटर, क्योंकि यह सेंटीमीटर में दे रहा था। तो सेकंड साइड या वन साइड जिसको बोलते रहा था, सेकंड साइड मतलब दूसरी भुजा, दूसरी भुजा कह रहा है स्मॉलर साइड की से फोर सेंटीमीटर लॉन्गर है या छोटी भुजा से चार सेंटीमीटर अधिक है। तो छोटी भुजा एक्स थी, एक्स से चार अधिक है, तो चार इसमें क्या करेंगे, ऐड कर देंगे। इसके बाद कह रहा है जो थर्ड साइड है थर्ड साइड मतलब तीसरी भुजा। ध्यान से समझना क्या कह रहा है, ये है ए, ये हो गया आपका बी और ये हो गया सी। जो तीसरी भुजा है कह रहा है छोटी भुजा के दोगुने से, तो छोटी भुजा थी एक्स, एक्स का दोगुना, स्मॉलर साइड का ट्वाइस या डबल, उससे दोगुने से छः कम है, मतलब इसमें छः हमने कम कर दिया, दोगुने से ये छः कम है तो दोगुने में छः घटा दें तो इसके बराबर आ जाएगा इतने सेंटीमीटर हुए। अब क्या करेंगे, अब निकालेंगे हम लोग, देखो परिमाप आपको दे रहा था, परिमाप या पेरीमीटर, पी इक्वल आपको दे रहा था पचास, पी का मान होता है A plus B plus C बराबर पचास के। ए की वैल्यू बच्चों दे रहा था एक्स, बी की वैल्यू दे रहा है एक्स प्लस फोर और सी की वैल्यू दे रहा है two x minus six equal पचास के। एक्स वाले ऐड करेंगे, दो एक तीन एक चार, चार एक्स माइनस के छः में प्लस के चार जाएंगे, तो जो माइनस का बड़ा है तो माइनस का चिन्ह आएगा, छः में चार जाएंगे बचेगा दो बराबर पचास के। फोर एक्स इक्वल पचास, दो माइनस का था बच्चों इस तरफ आएगा प्लस के दो, फोर एक्स बराबर हो जाएगा fifty two, x equal fifty two upon four, चार लेंगे तेरह चौको बावन या चार एकम चार, बचेंगे एक, इसको दिया चार तीन बारह या थर्टीन फोर जा होता है फिफ्टी टू, एक्स की वैल्यू आ गई, एक्स आ गया, इसका मतलब आपको साइड पता चल गया। ए इक्वल था एक्स के, तो एक्स की जगह रखेंगे थर्टीन सेंटीमीटर, बी इक्वल था एक्स प्लस चार, तो एक्स की जगह पे तेरह प्लस चार बराबर सत्रह सेंटीमीटर, सी की जगह पे दे रहा है कितना टू एक्स, तो टू इंटू एक्स की वैल्यू रखेंगे तेरह, एक्स की जगह पे क्या रखेंगे तेरह थर्टीन, और माइनस क्या दे रहा है सिक्स, तो तेरह दूनी छब्बीस और माइनस छः आ जाएगा बीस, तो ये आ गया इसका मान। क्लियर, ये आ गया बी का मान और ये आ गया ए का मान। तीनों आपको पता चल गया और इसका आप क्षेत्रफल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। जब ये पता है आपको तो क्षेत्रफल जब भुजाएं पता होती हैं तो एरिया निकालना आपको आता है, हम बता चुके हैं। इसका आंसर आप लोग नोट कर लीजिए, जो इसका आंसर आएगा वो आएगा ट्वेंटी रूट थर्टी। उत्तर जो होगा इसका एरिया वो आ रहा है बीस रूट तीस इतने सेंटीमीटर स्क्वायर या स्क्वायर सेंटीमीटर या वर्ग सेंटीमीटर। तो इसको आप लोग स्वयं करेंगे, कैसे हुआ इसका हमने बेसिक बता दिया, भुजाएं आपको निकाल दी। क्लियर, तो इतना आप लोग करके ये इस प्रश्न को स्वयं करेंगे, नोट कीजिए। तो बच्चों आज के लिए इतना ही।
ये हो गए विषमबाहु त्रिभुज या स्केलन ट्रायंगल। उससे रिलेटेड आप किसी भी बुक से लगाइएगा, किसी भी प्रकार के प्रश्न हो, 99% भले हो सकता है कुछ आपको ना आए, तो 99% जितना हमने पढ़ा है उसी से रिलेटेड आएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे इक्विलेटरल ट्रायंगल की या समबाहु त्रिभुज की, और आइसोस्केल ट्रायंगल की या समद्विबाहु त्रिभुज की। ठीक है, उनके एरिया की बात करेंगे, फार्मूले आपको पढ़ा चुके हैं तो फर्स्ट लेक-, फर्स्ट लेक्चर जरूर देखें और उससे फार्मूले कंप्लीट कर लें। फिर सीरियल से देखते हैं सभी, अगर आप सीरियल से देख रहे हैं तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा और मैथ आपको इजी लगेगी, मैथ से आपको प्यार होगा, इसकी गारंटी हमारी है। एक चैप्टर पढ़ने के बाद ही आप कोई बुक उठा के लगा लेना, आपको सारे के सारे प्रश्न समझ में आ जाएंगे। ठीक है बच्चों, तो वीडियो आप सब देखते तो हैं लेकिन बहुत कम बच्चे वीडियो को लाइक करते हैं, पढ़ते तो हैं लेकिन लाइक नहीं करते हैं, तो लाइक कर दिया करें, कमेंट्स किया करें और ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर किया करें। ठीक है, इससे और आप बताएं कि क्या और सुधार किया जा सकता है वीडियो में या और क्या आप चाहते हैं, उस बारे में भी हम सोचेंगे। अगर टाइम निकलता है, समय बचता है तो हम उस पर भी वीडियो बनाएंगे। ठीक है बच्चों, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ध्यान रखें। Thanks for watching. Radhe Radhe.